बच्चों, आइए अब हम बात करते हैं औद्योगिक समूहन पर। तो पहले ये समझ लेते हैं कि औद्योगिक समूहन है क्या। हम अपने भारत में देखते हैं तो भारत में जितने भी विनिर्माण उद्योग हैं उन सभी का वितरण जो है वो हमें सभी जगह एक समान देखने को नहीं मिलता। और वो इसलिए कि उद्योगों को जो फैक्टर्स प्रभावित करते हैं, जो कारक प्रभावित करते हैं, वो भी सभी जगह हमें समान रूप से नहीं मिलते। अब जब उद्योग को स्थापित करने के लिए, उसकी स्थापना के लिए जो सहायक कारक हैं, चाहे हम कच्चा माल की बात करें या बाजार, श्रम, पूंजी, किसी भी विषय पर बात करें, ये सभी जगह इसकी जो अनुकूलता है वो अलग-अलग हमें देखने को मिलती है। और जिन क्षेत्रों में इसकी स्थापना के जो कारक हैं उनका अनुकूलन एक समान या हम कहें कि अधिक मात्रा में उपलब्ध मिलता है, वहाँ पर हम देखेंगे कि उद्योगों की जो अलग-अलग इकाइयाँ हैं उनका एक समूह के रूप में स्थापित हो जाता है, या हम ये कहें कि बहुत सारे उद्योग वहाँ पर स्थापित कर दिए जाते हैं। तो ये जो उद्योगों का समूह होता है इसे ही हम औद्योगिक समूहन के नाम से जानते हैं या औद्योगिक समूहन कहते हैं। अब औद्योगिक समूहन के लिए कुछ जो मापदंड बनाए गए हैं जिनके आधार पर इसका निर्धारण किया जाता है कि किसी स्थान पर कौन सा औद्योगिक समूह जो है वो स्थापित है या मिलता है। तो ये मापदंड कौन से हैं ये हम देख लेते हैं। पहला है वहाँ पर मिलने वाली औद्योगिक इकाइयों की संख्या। इसके बाद औद्योगिक कामगारों की संख्या, मतलब उद्योगों में काम करने वाले श्रमिकों की संख्या की हम बात कर रहे हैं। तीसरा उसका फैक्ट है औद्योगिक उद्देश्य के लिए जो उपयोग में लाई जाने वाली ऊर्जा की मात्रा, मतलब उस उद्योग में कितनी ऊर्जा जो है वो उपयोग में लाई जा रही है उस क्षेत्र में। फिर अगला हम बात करते हैं कुल औद्योगिक उत्पादन, जो पूरे उद्योग किसी स्थान पर अलग-अलग प्रकार के विनिर्माण उद्योग स्थापित हैं तो उनके द्वारा कितनी मात्रा में जो है वो उत्पादन किया जा रहा है। इसके बाद नेक्स्ट है विनिर्माण द्वारा वस्तुओं के मूल्य में परिवर्तन, या हम इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि आ, जो कच्चा माल हम मिल रहा है, है ना, पहले हमने जैसे बात की थी कि भाई धरातल पर या भूगर्भ पर मिलने वाला पत्थर, वो पहले पत्थर है, लेकिन हम विनिर्माण उद्योग में उस पत्थर को तराश कर उसकी आकृति में बदलाव ला कर हम हमने उसकी जो कीमत है उसको बदल दिया, या हम कहें कि उसकी उपयोगिता को बदल दिया और उसे और अधिक उपयोगी बनाया, जिससे उसके मूल्य में परिवर्तन हुआ। या हम कहें कि पहले जो चीज़ें मिल रही हैं वस्तुओं के आ, वस्तुओं के रूप में परिवर्तन करके हमने उसे और ज़्यादा मूल्यवान और उपयोगी बनाना, ये जो है इसका अगला मापदंड है। अब इन सभी मापदंडों के आधार पर आ, हमारे देश में भी अलग-अलग जो हैं औद्योगिक समूह आ, बनाए गए हैं, या हम कहें कि भारत को अलग-अलग प्रकार के औद्योगिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है, जहां पर हमें प्रमुख रूप से विभिन्न प्रकार के विनिर्माण उद्योगों का एक समूह जो है वो देखने को मिलता है। तो उसी में प्रमुख रूप से छह औद्योगिक प्रदेशों में भारत को विभाजित किया गया है। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से औद्योगिक प्रदेश भारत में मिलते हैं। तो उसमें पहला हम देख रहे हैं मुंबई पुणे औद्योगिक प्रदेश, दूसरा है आपका हुगली प्रदेश, तीसरे नंबर पर है बेंगलुरु और तमिलनाडु औद्योगिक प्रदेश, चौथा है आपका गुजरात प्रदेश, पांचवा छोटा नागपुर पठार का औद्योगिक प्रदेश, फिर छठवां है विशाखापट्टनम गुंटूरू औद्योगिक प्रदेश, फिर अगला है गुड़गांव, दिल्ली और मेरठ औद्योगिक प्रदेश, और अगला है आपका कोल्लम तिरुवनंतपुरम औद्योगिक प्रदेश। तो ये प्रमुख जो आठ औद्योगिक समूह या औद्योगिक प्रदेश हमारे भारत में मिलते हैं। अब ये यहाँ पर औद्योगिक समूहन क्यों हमें मिल रहा है या ये मुख्य और वृहद औद्योगिक प्रदेश के रूप में क्यों उभरे हैं, इस विषय पर हम विस्तार से चर्चा करते हैं एक एक औद्योगिक प्रदेश पर कि वहाँ पर उद्योगों के विकास के लिए कौन-कौन सी अनुकूल परिस्थितियाँ हमें मिलती हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं मुंबई पुणे औद्योगिक प्रदेश। मुंबई पुणे औद्योगिक प्रदेश जो है इसका विस्तार आपके ठाणे से लेकर पुणे तक और नासिक से लेकर सोलापुर तक इसका जो विस्तार है।
वो हमें मिलता है। इसके आसपास के जो निकटवर्ती इसके ज़िले हैं, यहाँ भी हमें ये औद्योगिक प्रदेश विस्तृत रूप में देखने को मिलता है। और इसके अतिरिक्त जैसे हमने बात की ठाणे से पुणे और नासिक से शोलापुर और इसके आसपास के जो ज़िले हैं, इनके अतिरिक्त भी ये आपके कोलबा, अहमदनगर, सतारा, सांगली और साथ ही साथ जलगांव ज़िले में भी विस्तृत हमें मिलता है। इसके बाद हम देख रहे हैं इस उद्योग का विकास जो है वो आरंभ कब से हुआ इसका? तो प्रमुख रूप से हम यदि बात करें कि इस प्रदेश का औद्योगिक विकास जो है वो आपके लगभग सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में प्रारंभ किया गया, जब अंग्रेजों के द्वारा यहाँ पर जो मुंबई जल पोताश्रय है, इस जल पोत्रा जल पोताश्रय के निर्माण के लिए इस द्वीप को अंग्रेजों ने अपने अधिकार में ले लिया। तब से ही इस प्रदेश का जो विकास है वो प्रारंभ हो गया। अब आ, हम देखते हैं कि हम सभी को पता है, यदि हम मुंबई के मुंबई की बात कर रहे हैं तो प्रमुख रूप से आ, इस औद्योगिक प्रदेश का प्रमुख उद्योग जो है वो आपका सूती वस्त्र उद्योग है। इसका बहुत अधिक विस्तार हुआ है सूती वस्त्र उद्योग का इस क्षेत्र में, और इस आ, इसी उद्योग की स्थापना से ही हम कह सकते हैं कि इस क्षेत्र का प्रमुख रूप से औद्योगिक विकास जो है वो प्रारंभ हो गया। तो हम देखते हैं सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना के साथ ही इस उद्योग औद्योगिक क्षेत्र का प्रमुख रूप से हम कह सकते हैं विकास जो है वो प्रारंभ हो गया या इसकी शुरुआत हो गई। यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग के साथ ही साथ जो रसायन उद्योग है वो भी काफ़ी विकसित अवस्था में हमें देखने को मिलता है। मुंबई हाई में जब से पेट्रोलियम उत्पाद की जो है वो खोज की गई, पेट्रोलियम की खोज के बाद ही यहाँ पर पेट्रोलियम उत्पादन शुरू हो गया और पेट्रोलियम उत्पादन होने के साथ जो परमाणु बिजली घर है वहाँ से अतिरिक्त बिजली की उपलब्धता यहाँ पर होने लगी। इससे इस क्षेत्र का जो है महत्व और अधिक बढ़ गया। अब हम देखते हैं रसायन उद्योग और उसके साथ ही सूती वस्त्र उद्योग की हमने बात की। इन उद्योगों के अतिरिक्त हमें जो इंजीनियरिंग का सामान है और पेट्रोलियम परिष्करण की हम बात करें, औषधि निर्माण उद्योग की बात करें, चमड़ा उद्योग, प्लास्टिक उद्योग हो गया और जो अलग-अलग प्रकार के उर्वरक उद्योग हैं और बिजली का सामान, जलयान निर्माण उद्योग, ये सभी उद्योग भी यहाँ पर बहुत अधिक विकसित अवस्था में हमें देखने को मिलते हैं।
बच्चों, आप सभी जान रहे हैं कि मुंबई जो है वो विश्व भर में प्रसिद्ध है आपके भारत के हॉलीवुड के नाम से। इसे भारत का हॉलीवुड जो है कहा जाता है। इस प्र, आ, इस प्रदेश के जो प्रमुख औद्योगिक केंद्र की हम बात करें तो इसमें आपका मुंबई है, कोलकाता है, कल्याण, ठाणे, ये जो हैं यहाँ के प्रमुख औद्योगिक प्रदेश हैं। अब देखते हैं कि इस औद्योगिक प्रदेश के ऐसे कौन-कौन से अनुकूल कारक हमें देखने को मिलते हैं जो इस औद्योगिक क्षेत्र के विकास के लिए उत्तरदायी हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि चूँकि हमने बात की कि इस क्षेत्र का प्रमुख उद्योग जो है वो सूती वस्त्र उद्योग है और हम सभी को पता है कि महाराष्ट्र जो है वो काली मिट्टी के लिए धनी क्षेत्र है, है ना। तो यहाँ पर चूँकि काली मिट्टी की प्रमुखता मिलती है इसलिए कपास उत्पादन जो है कच्चे माल के रूप में यहाँ पर प्रमुखता से हमें उपलब्ध हो पाता है, जिस कारण से सूती वस्त्र उद्योग का यहाँ पर विकास है और अन्य उद्योगों के लिए भी कच्चा माल यहाँ पर मिल जाता है। दूसरी चीज़ हम देखें कि मुंबई जो है ये एक बंदरगाह नगर हम कह सकते हैं, जिसके कारण ये बंदरगाह नगर तो है ही, जिससे ये जल परिवहन या जल यातायात वाले मार्ग से जुड़ा ही है। साथ ही साथ मुंबई का विश्व के जितने भी देश और विदेशों से इसका जल यातायात, वायु यातायात, सड़क यातायात और रेल परिवहन के माध्यम से इसका जुड़ाव है। आप सभी को पता होना चाहिए कि देश का जो सबसे पहला रेल है, लगभग 34 किलोमीटर लंबा, ये सबसे पहली रेल जो है ये मुंबई से ठाणे के बीच इसी औद्योगिक प्रदेश में ही चलाई गई थी। इसके बाद आप रेल मार्ग से जो इसका जुड़ाव है मुंबई से लेकर पुणे और नासिक के लिए भी हो गया और क्रमशः इसका विकास जो है ये भोरघाट और थालघाट से भी इसका जुड़ाव जो है रेल मार्ग के द्वारा हो गया। जिसके और हम देखते हैं इन सभी रेल मार्गों के विकास के साथ ही साथ मुंबई का जुड़ाव जो है वो देश के सभी भागों से रेल मार्गों के द्वारा हो गया, जो यहाँ के उद्योगों के विकास के लिए एक महत्वपूर्ण सहायक कारक था।
अगला हम देखते हैं, चूँकि ये क्षेत्र जो है ये देश के प्रमुख जो कोयला उत्पादक क्षेत्र हैं उनसे बहुत दूर स्थित है, इसलिए कोयले के रूप में ऊर्जा की आपूर्ति इसे नहीं हो पाती, लेकिन इसकी जगह जो पालघाट है वहाँ से पर्याप्त मात्रा में इसे जल विद्युत जो है वो उपलब्ध हो पाता है, जो कोयले के दूर स्थित होने के कारण या हम कहें कि कोयला क्षेत्रों से दूर स्थित होने के कारण भी एक बाधा के रूप में इसमें कार्य नहीं करता। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं कि मुंबई जो है वो देश का या और विश्व का भी हम कहें कि एकदम आधुनिकतम नगर है, जिसके कारण इसका सभी देशों से और विदेशों से भी जुड़ाव है और यहाँ पर हर प्रकार की जो आधुनिक सुविधाएँ हैं, चाहे हम बैंकिंग सुविधा की बात करें, बीमा संबंधी सुविधाओं की बात करें, तो इन सभी से ये सुसज्जित आधुनिक नगर है जो यहाँ के औद्योगिक विकास के लिए एकदम सहायक है। मुंबई जो है ये एक प्रमुख बंदरगाह है। इसके साथ ही साथ जब से अठारह सौ उनहत्तर, 1869 में स्वेज नहर का निर्माण हुआ, तो स्वेज नहर के निर्माण के बाद से हम देखते हैं कि मुंबई का जो अफ्रीकी और यूरोपीय देश हैं इनसे एक सीधा संपर्क स्थापित हो गया, जो इस मुंबई बंदरगाह के विकास में एक उल्लेखनीय योगदान देता है। साथ ही साथ यहाँ पर स्थानीय रूप से जो सस्ते और कुशल श्रमिक यहाँ पर उपलब्ध मिलते हैं, जो इस औद्योगिक समूह के विकास में अपना प्रमुख योगदान निभाते हैं। अगला औद्योगिक प्रदेश है हुगली औद्योगिक प्रदेश। इस औद्योगिक प्रदेश का विस्तार जो है वो इसके दोनों किनारों पर उत्तर में बसवेरिया से लेकर दक्षिण में बिड़ला नगर तक लगभग 100 किलोमीटर की दूरी में ये क्षेत्र जो है वो विस्तृत है। कोलकाता इस औद्योगिक प्रदेश का प्रमुख केंद्र बिंदु है, जिस कारण से इसे कोलकाता औद्योगिक प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। और जैसा कि हमने बात की कि कोलकाता इस पूरे क्षेत्र का केंद्र बिंदु है और इस औद्योगिक प्रदेश का जितना भी जो क्षेत्र है, कोई भी क्षेत्र कोलकाता से लगभग 64 किलोमीटर, चौंसठ किलोमीटर से अधिक दूरी पर आ, स्थित नहीं है।
अब हम देखते हैं कि भारत का आ, मतलब सबसे प्रमुख उद्योग यदि इस क्षेत्र में हम देखें तो जूट उद्योग यहाँ का प्रमुख उद्योग है। और कारण ये कि भारत का जितना भी पटसन उत्पादित होता है वो लगभग 90 परसेंट जो है वो इसी क्षेत्र से ही उत्पादन होता है पटसन का। और इसके अतिरिक्त पटसन इतना अधिक उत्पादित होने के कारण जूट उद्योग जो है वो यहाँ का प्रमुख उद्योग है, लेकिन जूट उद्योग के अतिरिक्त भी हम देखेंगे कि यहाँ पर वस्त्र है, कागज़ है, इंजीनियरिंग उद्योग, बिजली सामान और पेट्रो रसायन और उर्वरक, ये जो उद्योग हैं यहाँ इसका प्रमुख रूप से हमें विकास देखने को मिलता है। यहाँ के प्रमुख औद्योगिक केंद्रों की जब हम बात करते हैं कि कहाँ कहाँ पर प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र का विस्तार हुआ है, तो प्रमुख औद्योगिक केंद्र कोलकाता है, हावड़ा है, हल्दिया, श्रीरामपुर, रिसरा, इसके साथ हुगली, बिरला नगर, ये सब प्रमुख जो है यहाँ के इस औद्योगिक प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं। कौन से कारक हैं जिसके कारण इस औद्योगिक समूह या औद्योगिक प्रदेश का विस्तार हुआ है, तो इस संबंध में हम बात कर लेते हैं। तो देखते हैं हम कि कच्चा माल, जैसा भी हमने बात की कि जूट यहाँ पर का प्रमुख उद्योग है और कारण ये है कि पूरे भारत का लगभग 90 परसेंट जो है जूट यहीं पर उत्पादित किया जाता है। तो इस कारण से कच्चा माल प्रमुख रूप से उपलब्ध होने के कारण जो है कच्चे माल की उपलब्धता इसका प्रमुख कारक है। और जूट उद्योग के अतिरिक्त हम देखेंगे कि जो कागज है, पेट्रो रसायन है, या हम रेशम उद्योग की बात करें और चमड़ा उद्योग, इन सभी के लिए भी कच्चा माल जो है वो इस क्षेत्र में पर्याप्त रूप से हमें उपलब्ध मिलता है। ये तो हो गई कच्चे माल की उपलब्धता के विषय में, जिसके कारण इस औद्योगिक क्षेत्र का विकास हुआ है। अब इसके बाद हम बात करते हैं आ, कोयला। तो छोटा नागपुर पठार जो है वो इसी क्षेत्र के पास स्थित होने के कारण छोटा नागपुर पठार से पर्याप्त मात्रा में कोयला और साथ ही साथ लौह अयस्क जो है वो इस क्षेत्र को आपूर्ति हो पाती है। अब इनके अतिरिक्त भी दामोदर घाटी जो कोयला क्षेत्र हैं या वहाँ पर स्थित जो कोयला खदानें हैं, वहाँ से इसे कोयले की आपूर्ति होती है। तो दो क्षेत्र हो गए जहाँ से इसे कोयले की आपूर्ति हो रही है। अब हम बात करते हैं जल विद्युत की, तो दामोदर घाटी से जल विद्युत की भी आपूर्ति इस क्षेत्र को पर्याप्त मात्रा में हो पाती है। और अगला यदि हम कारक देखें तो इसके आसपास ही के जो राज्य हैं, चाहे हम झारखंड की बात कर लें, बिहार की बात कर लें और ओडिशा, ये अपेक्षाकृत थोड़े पिछड़े राज्य हैं जहाँ से इसे पर्याप्त मात्रा में श्रमिक भी मिल जाते हैं। हम पहले भी बात कर चुके हैं कि जूट उद्योग में जो पटसन होता है वो रेशों को सड़ाने के लिए, फिर धोने के लिए, अलग करने के लिए पर्याप्त मात्रा में श्रम की आवश्यकता होती है, जो कि इसके आसपास इन राज्यों से इस क्षेत्र को मिल पाती है। फिर हम देखते हैं कि हुगली नदी जो है, चूँकि जूट उद्योग के लिए पर्याप्त मात्रा में हमें साफ जल की आवश्यकता होती है, हम पेट्रो रसायन उद्योग की बात करें या हम उर्वरक उद्योग की बात करें, रसायन उद्योग की बात करें, तो इन सभी के लिए पर्याप्त मात्रा में जो है जल की उपलब्धता होनी चाहिए। जो यहाँ पर हुगली नदी चूँकि इस तट के दोनों किनारों पर ही ये पूरा औद्योगिक क्षेत्र का विकास हुआ है, तो इस हुगली नदी से इसे पर्याप्त मात्रा में जल की आपूर्ति हो जाती है। इन सब के अतिरिक्त हम देखते हैं कि जो कोलकाता है वो प्रमुख रूप से आपके यहाँ पर सड़कों का जाल बिछा हुआ है, रेल मार्गों का जो है जाल बिछा हुआ है। साथ ही साथ हम हुगली नदी की बात करें तो हुगली नदी से एक विशाल जल मार्ग जो है इस औद्योगिक प्रदेश को मिल पाता है। और सड़क, रेल, वायु यातायात और जल परिवहन सभी से इसका जुड़ाव इस क्षेत्र का है, कोलकाता का। इसके कारण भी जो है इस औद्योगिक क्षेत्र का विकास हुआ है। इसके बाद हम देखते हैं कोलकाता नगर जो है इस प्रदेश का, जैसे हमने कहा कि केंद्र बिंदु है या हृदय स्थल है, बीच में स्थित क्षेत्र है, तो पूरे देश का कोलकाता एक तीसरा बड़ा नगर है, जिसके कारण यहाँ पर पूंजी से संबंधित और जितनी भी बैंकिंग संबंधी जो सुविधाएँ हैं वो यहाँ पर उपलब्ध मिलती हैं। कोलकाता एक प्रमुख बंदरगाह भी है, हमें पता है, जिसके कारण इस क्षेत्र को बाहर से जो यहाँ पर तैयार माल है और कच्चा माल दोनों के लिए आयात और निर्यात की सुविधा भी इस बंदरगाह को मिलती है। फिर जब हम अंग्रेजों के समय की बात करें, लगभग 1773 से लेकर 1912 तक के समय की, तो हम देखते हैं भारत की पहली राजधानी थी कोलकाता, और पहली राजधानी होने के कारण यहाँ पर अंग्रेज के माध्यम से पूंजी बहुत बड़ी मात्रा में पूंजी की सुविधा इस क्षेत्र को मिल गई।
अब चूँकि ये एक कोलकाता और उसके आसपास का जो क्षेत्र है, ये पूरा एक घनी आबादी वाला क्षेत्र है, जिसके कारण यहाँ पर उद्योगों में जो भी माल तैयार होता है, इस निर्मित माल के जो बाजार, बहुत विस्तृत बाजार यहाँ पर देखने को मिलता है कि क्योंकि इस माल के लिए मांग बहुत अधिक मात्रा में होती है, इसलिए बाजार भी इस क्षेत्र को मिल जाता है। तो ये पूरे फैक्टर्स हैं जो हुगली औद्योगिक प्रदेश के विकास के लिए सहायक हैं। अब अगला हम देखते हैं बेंगलुरु तमिलनाडु औद्योगिक प्रदेश। ये जो औद्योगिक प्रदेश है, इस औद्योगिक प्रदेश का विस्तार जो है वो प्रमुख रूप से कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों में है। इस औद्योगिक प्रदेश का विस्तार जो है वो कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों में है। ये प्रदेश प्रमुख रूप से इसका विकास यदि हम देखें तो स्वतंत्रता के बाद इस प्रदेश का बहुत तेजी से विकास हुआ और लगभग 1960 के आसपास हम देखते हैं कि उस समय सिर्फ बेंगलुरु, सेलम और मदुरई, बेंगलुरु, सेलम और मदुरई जो है ये इन जिलों तक ही जो औद्योगिक विकास है वो सीमित था। लेकिन अब वर्तमान में हम देखें तो विलुपुरम जिला जो है उसको छोड़कर तमिलनाडु के जितने भी जिले हैं सभी जिलों में ये विकास जो है वो फैल गया है या इसका विस्तार जो है वो हो गया है। चूँकि ये पूरा क्षेत्र कोयला, मतलब छोटा नागपुर पठार की जो हम बात करते हैं, जो एक प्रमुख कोयला क्षेत्र है, वहाँ से ये औद्योगिक क्षेत्र बहुत दूर विस्तृत है, उसका लाभ इस क्षेत्र को नहीं मिल पाता। लेकिन हम देखते हैं कि प्रमुख रूप से इसका जो विकास है, इस प्रदेश का विकास, वो 1932 में जो पाइकारा जल विद्युत का निर्माण किया गया भारत में, तो पाइकारा जल विद्युत संयंत्र के निर्माण से इस औद्योगिक समूह के विकास को बहुत अधिक गति मिली। उसके बाद से ही हम देखेंगे कि चूँकि प्रमुख रूप से ये कपास उत्पादक क्षेत्र है, तो कपास उत्पादक क्षेत्र होने के कारण भी सबसे पहले यहाँ पर आ, सूती वस्त्र उद्योग जो है वो स्थापित हुआ और सबसे पहले सूती वस्त्र उद्योग ने यहाँ पर अपनी जड़ें जमा ली और सूती वस्त्र कारखाने के साथ ही साथ यहाँ पर हथकरघा उद्योग जो है इसका भी बहुत तेजी से जो है विकास हुआ। अब हमने जो बात किया था कि भाई कोयला क्षेत्र यहाँ पर दूर स्थित है, लेकिन इसकी जो आपूर्ति है विद्युत संयंत्र के रूप में पाइकारा जल विद्युत संयंत्र के स्थापित हो जाने से तेजी से इसका विकास हुआ और विद्युत जो है वो इसके रास्ते में, इस औद्योगिक समूह के विकास के रास्ते में बाधा के रूप में नहीं आई। बेंगलुरु जो है वो कर्नाटक का एक महत्वपूर्ण नगर है और हम देखें कि इसकी जो स्थिति है वो पूर्वी और पश्चिमी घाट दोनों ओर से समान रूप से समान दूरी पर ये स्थित है। इस कार, इस कारण से इसे पूर्वी घाट या पूर्वी तटीय क्षेत्र की हम बात करें और पश्चिमी तटीय क्षेत्र दोनों का ही समान रूप से लाभ इसको मिलता है। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो अधिकांश उद्योग यहाँ स्थापित किए गए हैं वो आ, सरकार के प्रयासों के द्वारा ही स्थापित किए गए हैं। जैसे कि भारतीय वायुयान निर्माण है, भारतीय दूरभाष उद्योग की हम बात करें या भारतीय विद्युत उपकरण की, ये भी, ये सभी जो उद्योग हैं ये आ, सरकार के प्रयासों के द्वारा ही यहाँ पर स्थापित किए गए हैं। अब हम देखते हैं इसी औद्योगिक क्षेत्र में दूसरा जो है कोयम्बटूर। कोयम्बटूर जो है वो तमिलनाडु का आ, सबसे बड़ा औद्योगिक प्रदेश है और हम देखते हैं कि इसके कोयम्बटूर के जो आसपास के जो क्षेत्र हैं वो आपके कपास और गन्ना का उत्पादन यहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में होता है। इस कारण से हम देखेंगे कि सूती वस्त्र उद्योग और चीनी उद्योग का यहाँ पर प्रमुखता से विकास किया गया है। अब जब हम सूती वस्त्र उद्योग की बात करते हैं तो देखते हैं कि सूती वस्त्र उद्योग में लगभग 200 मिलें जो हैं वो काम कर रही हैं सूती वस्त्र उद्योग के क्षेत्र में और इसी कारण से हम इसे तमिलनाडु का मैनचेस्टर भी कहते हैं। यहाँ केंद्रीय गन्ना शोध संस्थान इसकी स्थापना की गई है। अब सूती वस्त्र उद्योग और चीनी उद्योग के अतिरिक्त हम देखते हैं कि कोयम्बटूर में इंजीनियरिंग है, सीमेंट है, चमड़ा है और इसके अतिरिक्त फिल्म उद्योग का भी यहाँ पर अपेक्षाकृत अधिक विकास किया गया है। हम देखते हैं कि कोयम्बटूर जो है रेल मार्गों के द्वारा चेन्नई से और जो पश्चिमी तटीय नगर, पश्चिमी तटीय नगर हैं उनसे इसका जुड़ाव है, जिससे यहाँ पर उद्योगों के विकास को बहुत अधिक प्रोत्साहन मिलता है। इस प्रदेश के जो प्रमुख उद्योग हैं, हम जैसे सूती वस्त्र उद्योग की बात करें, इसके बाद ही जो रेल के डिब्बे हो गए या डीजल इंजन बनाने के या इंजीनियरिंग की जो हल्की वस्तुएँ हैं, रबड़ की वस्तुओं की हम बात करें, दवाएँ, दवाएँ हैं या एल्यूमिनियम उद्योग, इन सभी का भी इस औद्योगिक प्रदेश में बहुत अधिक विस्तार हमें देखने को मिलता है। इसी औद्योगिक क्षेत्र की एक और विशेषता हम देख लेते हैं। चेन्नई में जो पेट्रोलियम परिष्करण शाला है और सलेम में लोहा और इस्पात का कारखाना और उर्वरक के जो कारखाने हैं वो यहाँ के इस औद्योगिक प्रदेश के एकदम नवीनतम उद्योग हैं जो इस औद्योगिक समूह के क्षेत्र को और अधिक विकास की ओर आगे बढ़ा रहे हैं। इसके बाद हम अगला देखते हैं गुजरात औद्योगिक प्रदेश। अब हम अगले औद्योगिक प्रदेश गुजरात औद्योगिक प्रदेश या हम इसे ही अहमदाबाद बड़ोदरा औद्योगिक समूह के नाम से भी जानते हैं। ये औद्योगिक समूह जो है इसका विस्तार आपके सूरत से लेकर सूरत, भरूच और अहमदाबाद तक एक लंबी पट्टी के रूप में इसका विस्तार जो है हुआ है। ये पूरा क्षेत्र एक प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र है, क्योंकि हम, हमें पता है कि यहाँ पर काली मिट्टी जो है वो प्रमुखता से मिलती है और जिसके कारण कपास का उत्पादन यहाँ पर प्रमुख रूप से होता है। और इसी कारण सूती वस्त्र उद्योग भी यहाँ पर काफ़ी विकसित अवस्था में हमें देखने को मिलता है, या हम कहें कि सूती वस्त्र उद्योग का यहाँ पर बहुत अधिक विकास जो है वो हुआ है। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं कि जो खंभात की खाड़ी है यहाँ पर, जब से खंभात की खाड़ी में खनिज तेल की खोज हुई है और तभी से पेट्रो रसायन उद्योग का भी यहाँ पर काफ़ी विस्तार देखने को मिलता है। और इन दोनों के अतिरिक्त आ, मतलब सूती वस्त्र उद्योग और खंभा सूती वस्त्र उद्योग और पेट्रो रसायन उद्योग के साथ ही साथ हम देखते हैं कि जो इंजीनियरिंग उद्योग है या साइकिल उद्योग या ट्रैक्टर उद्योग, बर्तन, जरी या जो विभिन्न प्रकार की कलात्मक वस्तुएँ बनाने के उद्योग हैं और साथ ही साथ बीड़ी, चीनी और आनंद डेयरी का नाम तो आपने आ, सुना ही होगा। तो आनंद डेयरी उद्योग, ये सभी उद्योगों की इकाइयाँ यहाँ हमें विकसित अवस्था में देखने को मिलती हैं।
इस औद्योगिक समूह के जो प्रमुख नगर हैं वो आपके अहमदाबाद, नाडियाड, गोधरा, भरूच, बड़ोदरा, सूरत और कोयली, ये पूरे औद्योगिक समूह के ये प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि ऐसे कौन-कौन से कारक यहाँ पर प्रमुखता से मिलते हैं जिसके कारण इस औद्योगिक समूह का आ, अधिक विस्तार देखने को मिलता है। तो इसमें हम देखेंगे कि कच्चा माल, हमने कहा कि भाई आ, सूती वस्त्र उद्योग यहाँ पर प्रमुखता से मिलता है और इसके लिए चूँकि काली मिट्टी का क्षेत्र है और इसके कारण कपास का उत्पादन यहाँ पर बहुत अधिक आ, होता है, तो सर्वाधिक कपास के उत्पादन के कारण कच्चा माल यहाँ पर प्रमुख रूप से मिल रहा है। और हमने बात की भाई खंभात की खाड़ी में जब से खनिज तेल की खोज हुई है तो उस रूप में खनिज तेल के रूप में कच्चा माल, तो सभी प्रकार के उद्योगों के लिए कच्चा माल यहाँ पर उपलब्ध है जो यहाँ पर विकसित हुए हैं। ये इसका प्रमुख कारक है जो इसके विकास के लिए उत्तरदायी है। इसके बाद हम देखते हैं जो पास ही आपका हमने बात की थी मुंबई पुणे औद्योगिक प्रदेश के विषय में हमने देखा था, तो मुंबई से बहुत अधिक आ, सस्ते दर पर या सस्ते मूल्य पर यहाँ पर भूमि उपलब्ध होती है और भूमि जो है वो किसी भी उद्योग के विकास के लिए जो है वो एक प्रमुख कारक है। और चूँकि सस्ते मूल्य पर यहाँ पर भूमि मिल जा रही है इसलिए भी आ, इस क्षेत्र का आ, इस क्षेत्र के विकास को बहुत अधिक गति मिली है। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं जो पूरा गंगा सतलज का मैदान है, यहाँ पर जो विकसित नगर हैं, इससे यहाँ पर इसे बाजार की सुविधा जो है ये भी मिली है, जो इसके विकास के लिए एक प्रमुख कारक है। स्थानीय रूप से जो अधिक जनसंख्या वाला क्षेत्र है, यहाँ पर भी जो सस्ते और कुशल श्रमिक जो हैं इन उद्योगों में कार्य करने के लिए यहाँ पर मिल जाते हैं। यहाँ कांडला और मुंबई बंदरगाह स्थित है, तो ये कांडला और मुंबई बंदरगाह की स्थिति होने के कारण जो कच्चा माल बाहर से आयात करना पड़ता है और तैयार माल जो है बाहरी क्षेत्र को या बाहरी बाजार को जो यहाँ भेजा जाता है, तो इन दोनों बंदरगाहों के माध्यम से यहाँ आयात और निर्यात की सुविधा मिल जाती है। साथ ही साथ इस पूरे क्षेत्र में परिवहन की पर्याप्त सुविधा मिलती है, क्योंकि ये रेल और सड़कों के जाल के द्वारा पूरे क्षेत्रों से इसका जुड़ाव है।
तो ये पूरे कारक हैं, महत्वपूर्ण फैक्टर जो किसी भी उद्योग के विकास के लिए उत्तरदायी होते हैं, जो यहाँ पर मिलते हैं और इसी कारण ये गुजरात औद्योगिक प्रदेश या हमने जो अहमदाबाद बड़ोदरा समूह औद्योगिक समूह की जो बात की, इसके विकास के लिए ये पूरी अवस्थाएं जो हैं यहाँ पर मिलती हैं।